गुड मॉनिंग, ख्लास ओर का लेशन 14 सचिन तेंदूलकर जैसा कि चैप्टर का नाम ही है सचिन तेंदूलकर, मतलब इस चैप्टर में सचिन तेंदूलकर के बारे में हम पढ़ेंगे उनके जीवन के बारे में कहां उनका जन्मुआ कैसे उनका खेल यात्रा कैसा रहा हो ने क्या क्या पुरिसकार मिले इस शेप्टर में हम लोग पढ़ेंगे तो सौम में था हुआ सादगी की प्रतिमूर्थियर बल्लेबाजी के बेताज बादसा सचिन तेंदुलकर का पूरा नाम सचिन रमेश तेंदुलकर है तो सचिन तेंदुलकर अपने चहीते संगितकार के नाम पर सचिन का नाम रखा उनके बड़े भाई अजीत तेंदुलकर ने बचपन में ही सचिन के अंदर की प्रतिभा को पहचान कर उन्हें उचित मारदर्शन प्रदान किया उनके जो बड़े भाई तेंदुलकर उनके प्रतिभा के बारे में उनको बहुत पहले ही पता चल गया था और इसलिए उन्हें उनको सही मारदर्शन प्रदान किया साधारन परिवार में पले बड़े सचिन ने साधास्रम विद्या मंदिर में अपनी सिक्षगरन की वहीं पर वे क्रिकेट के दुरूनाचारे माने जाने रप्रसिक्षग रमाकांथ आचारेकर के संपर्ग में आये और क्रिकेट जीवन का प्रारंग किया तो ये सबसे पहले पढ़ाई लिखाई है साधास्रम विद्या मंदिर में स्टार्टिंग किये थे वहीं पर क्रिकेट के दुरूनाचारे मतलब क्रिकेट महान जिसको बोला जाता है वह ऐसे परसिक्षग से उनका भ्याट हुआ जिसका नाम था रमाकांथ आचारेकर उनके संपर्ग में आकर ही उन्होंने वहाँ पर खेलना ग्रिकेट खेलना आरम किया वहीं से उनका cricket का जीवन आरम हुआ तेज़ गेंदबाज बनने के लिए उन्होंने MRF Pace Foundation के अभ्यास कारिक्रम में सिर्कत की तो उनका शौक था कि वो चाहते थे कि वो एक तेज़ गेंदबाज बने इसलिए वो MRF Pace Foundation के अभ्यास कारिक्रम में वो भाग लेते हैं सिर्कत करना का मतलब शामिल होना पर वहां तेज़ गेंदबाजी के कोच डेनिस लिली ने उन्हें पूर्ण रूप से अपने बल्लेबाजी पर ध्यान केंद्रित करने की सला दी लेकिन वहां पर जो वो पोच थे डेनिस लिली वो उनको बोलते हैं कि नहीं आप गेंदबाजी में बल्लेबाजी में अपना ध्यान केंद्रित कीजिए मतलब ध्यान लगाईए सचिन हैरिस सिल्ड के मुकाबले में विनूत कामली के साथ पंद्रा वर्स की आयू में नीजी रूट से 326 रन बनाते हुए 624 रनों की विस्व रिकॉर्ड भागीदारी की प्रतिवा दिगा कर मुंबई टीम में सामिल हुए वर्स 1990 में इंग्लेंड के दोरे में अपने टेस्ट जीवन का प्रथम सतक बनाया 919 उसके बाद ये सिलसिला बात के अस्रीडिया वद अच्छिन अफ्रीका के दोरों में भी जारी रहा अपने 21 टेस्ट मैच विदेश में ही खेलने वाले सची ने वर्स 1992 और 1993 में इंग्लेंड के खिलाव टेस्ट मैच भारत में खेला ये उनके द्वारा स्वा देश में खेला गया पहला टेस्ट मैच था सचीन ने अंतरास्ट्री खेल जीवन की सुरुआत 1989 1989 में की थी तब उन्होंने भारत की और से पाकिस्तान के विरूद कराची में मैच खेला था यदि भी सचिन नियमित गेंदबाज नहीं है लेकिन वे मध्यम तेज लेग आफ स्पीन गेंदबाजी में प्रखर हैं कई मैचों में भारत की जीतपकी कराने में उनकी गेंदबाजी का प्रमुक युगदान रहा है तो यो गिंद बाजी भी वो कर लेते हैं और जी तिलाने में वो भी उसके लिए प्रमुक युगदान वो दिये हैं वे बल्ले बाजी दाएं हाथ से करते हैं किंदू लिखते बाएं हाथ से हैं लेकिन लिखते समय वो बाएं हाथ का प्रेयो करते हैं सचिन से पहले वीविस में कई महान बलेबाज हो चुके हैं लेकिन उनकी तुनला सचिन से नहीं की जा सकती है वर्स 1989 में अंतराश्ट्री क्रिकेट में पदारपन के पश्चाथ वे बलेबाजी में कई किर्थिमान सापित कर चुके हैं तो जैसे वर्स अंतराश्ट्री के क्रिकेट में पदारपन हुआ उनका मतलब रवेस हुआ उसके आद उन्हें बलेबाजी में कई किर्थिमान सापित किया मतलब बहुत सारा रिकॉर्ड वो बनाए उन्हें टेस्ट या एक दिवसी क्रिकेट दोनों में सरवादिक सतक अर्जित करने का गौरा मिला है सतक का मतलब होता है सोरन तो सोरन बहुत सरे मैचों में उन्होंने सोरन और उसे जाधारन बनाए है क्रिकेट के छेतरे में उत्कृष्ट सेवाएं प्रदान करने ही तू भारत सरकार ने सचीन को 1994 में अर्जुन पुरसकार क्या उत्कृष्ट का मतलब स्रेश सेवाए देने के लिए उनको 1994 में अर्जुन पुरसकार वर्ष 1997-1998 में राजियो गांदी खेल रत्न पुरसकार वर्ष 1998 में पदमश्री वर्ष 2001 में महराश्र भूशन पुरसकार वर्ष 2008 में पदम वीभूशन और वर्ष 2014 में भारत रत्न पुरसकारों से सम्मालित किया इनके साथ ही इने वर्स 2012 में राज्य सभा सदस से मनुनित किया गया और 2012 में उनको राज्य सभा का सदस से भी मनुनित किया गया उन्होंने एक दिवसी क्रिकेट और टेस्ट क्रिकेट के सन्यास लेने की घुशना करते वे कहा देश का प्रतिनी दित्व करना और पूरी दुनिया में खेलने के लिए खेलना मेरे लिए एक बड़े सम्मान था मुझे श्रदेशी जमीन पर 200 वाँ टेश्ट खेलने का इंतिजार है इसके बाद मैं सन्यास दोगा तो वेट कर रहे थे कि 200 वाँ टेश्ट मैच के लेंगे उसके अदो सन्यास देगे इसके बाद मुंबे के वान खेड़े स्टेडियम में वेस्ट इंडिस के विरुदूनों ने अंतिम टेश्ट मैच खेला उन 16 नवंबर 2013 उन्होंने टेश्ट मैच को अलविदा कह दिया क्रिकेट से सन्यास देने के उप्राद सचिन विभिन स्वायम से भी संगठनों से जुल कर जरूत मंदों के सेवा कारियों में जुटे हुए है क्रिकेट खिलाडियों के रूप में लोग भी सचिन तेंदुलकर की जीवनी पर एक फिल्म सचिन ए मिलियन ड्रीम्स का निर्मान हुआ है किया जा रहा है तो उनके जीवन को देखते वे उनके जीवन के उपर एक फिल्म बना है बन रहा है जिसका नाम है सचीने मिलियन ड्रीम्स तो अगर बोला जा इस चाप्टर से में क्या सिक्षा मिलती है तो हमें यह सिक्षा मिलती है कि सम्मान फ्राप्त हो जाने पर भी हमें जीवन मिल्यों को त्याग नहीं करना चाहिए बलकि सही राह पर ही चलना चाहिए तो नेक्स्ट वीडियो में इस कमड़ पोश्चन और अंसर करेंगे थैंक यू